Hello guys, welcome back, welcome to eye care taker. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ग्लासेस के बारे में कि हमारी अगर एज 40 प्लस है, अगर हमारा नंबर दूर पास दोनों का आ गया है तो हमारे लिए कौन से लेंसेज बेस्ट रहेंगे, हमारी डेली लाइफस्टाइल को देखते हुए हमारे लिए कौन सा लेंस ज़्यादा अच्छा रहेगा। पिछले वीडियो में हमने बात करी थी कि अगर हमारी एज 10 टू 30 है या 40 है, जब हमारा नंबर खाली दूर का है खाली पास का है, तो हमको कौन से लेंसेज हमारे लिए अच्छे रहेंगे। हमारे बच्चों के लिए हमारी कंप्यूटर पर अगर हम काम करते हैं तो कौन से लेंसेज अच्छे रहेंगे, अगर हमारा काम कंप्यूटर पर नहीं है तो कौन से लेंसेज अच्छे रहेंगे, अगर हमारा फील्ड का वर्क है तो कौन से लेंसेज अच्छे रहेंगे। उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आपका नंबर दूर पास दोनों का है तो कौन से लेंसेज आपके लिए बेस्ट रहेंगे। इसमें दो चीज़ दो लेंसेज आते हैं, एक तो आता है progressive लेंस, एक आता है bifocal lens. दोनों में क्या अंतर होता है? bifocal lens तो होता है जिसमें हमारी दो पावर दी जाती है, एक तो दूर की एक पास की, और दूसरा जो लेंस होता है वो होता है progressive लेंस, जिसमें जिसको multifocal lens भी कहते हैं। उसमें दो पावर नहीं होती, उसमें हर स्टेप पे पावर चेंज होती है, हर पॉइंट पे जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे की तरफ आते हैं डिस्टेंस के अकॉर्डिंग आपकी पावर में वेरिएशन होता है, उसमें प्रोग्रेशन होता है। तो progressive लेंस की क्वालिटी इसलिए ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि उसके हर स्टेप पे पावर चेंज होती है। उसमें क्या bifocal में क्या दिक्कत आती है, बहुत सारे पेशेंट को ज़मीन उठी उठी लगती है, जब वो चलते हैं तो उनको प्रॉब्लम आती है क्योंकि उसमें खाली दो पावर होती है, एक तो नियर एक डिस्टेंस। नियर पावर का जो काम होता है, जो डिस्टेंस होता है वो होता है डेढ़ फुट से दो फुट, जो हम रीडिंग का काम करते हैं, और दूर का जो डिस्टेंस होता है वो होता है दस फुट से ज़्यादा या फिर पाँच छः सात आठ फुट तक। तो पास की जो हमारा डिस्टेंस होता है, जब हमारा मिडिल डिस्टेंस होता है उसमें हमको दिक्कत आती है क्योंकि उस लेंस में, bifocal lens में मिडिल डिस्टेंस का कोई भी क्राइटेरिया नहीं होता। और progressive लेंस में हर स्टेप पे पावर चेंज होती है, जो हमारी जो आजकल लाइफस्टाइल में बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया है, क्योंकि आजकल जो काम है लोगों का है, 40 प्लस लोगों का है, उसमें लोगों की ड्राइविंग भी होती है, उसमें उनकी एक्टिव लाइफस्टाइल में ऑनलाइन काम रहता है, फ़ोन का, लैपटॉप का, कंप्यूटर का, ये सारे काम रहते हैं। तो ज़्यादातर लैपटॉप का जो काम होता है वो मिडिल डिस्टेंस में होता है। साथ ही जैसे कि जब हम ड्राइविंग करते हैं तो ड्राइविंग करते हुए हमारे सारे डिस्टेंस हमको चाहिए, क्योंकि जब हम दूर देखते हैं, बाहर ड्राइव कर रहे हैं, तो जो बाहर सामने का व्यू आता है वो हमारे डिस्टेंस विज़न में आता है। जो हमारा डैशबोर्ड होता है, हमारी गाड़ी का मीटर होता है, वो हमारा मिडिल डिस्टेंस में आता है, जो कि bifocal lens में नहीं होता, नहीं दिया जाता।
तो Progressive में मिडिल डिस्टेंस भी होता है। साथ ही अगर हम गाड़ी के डैशबोर्ड के बाद अपना गाड़ी का हैंडल देखते हैं या फिर अगर हमको और कुछ पास का नियर ऑब्जेक्ट देखना है तो उसमें हमारा Progressive में नियर डिस्टेंस भी होता है। नियर Progressive में सारे डिस्टेंस दिए जाते हैं, जैसे कि आप कंप्यूटर पर काम करते हैं वो भी आपका मिडिल डिस्टेंस में आता है, और जब आप फ़ोन पर काम करते हैं तो वो आपका नियर डिस्टेंस में। ये सारे डिस्टेंस Progressive लेंस में दिए जाते हैं। तो जिन लोगों की एक्टिव लाइफस्टाइल है, जिनके ये सारे काम रहते हैं, तो वो Progressive लेंस ही लें, वो उनके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अभी तो हमने बात करी लेंसेज के बारे में, कौन से दो लेंसेज होते हैं उनकी कैटेगरी के बारे में। अब हम बात करते हैं कि अगर हम Progressive लेंस लेते हैं या फिर bifocal lens लेते हैं तो उसमें कौन सी कोटिंग के साथ हम लें, उसको हार्ड कोट लें, बिना कोटिंग का लें या फिर कोई कोटिंग के साथ लें। उसमें Progressive लेंस या bifocal lens हम कोई भी लें, उसमें आपकी एज अगर 40 प्लस है तो आप फोटोक्रोमेटिक लेंस ज़रूर लें अगर आपको धूप में जाना रहता है या यूवी एक्सपोजर अगर आप होते हो तो। फोटोक्रोमेटिक लेंस का क्या बेनिफिट होता है? फोटोक्रोमेटिक लेंस धूप से आपकी आंखों को बचाता है, आपकी आंखों को यूवी प्रोटेक्शन देता है, जिसकी वजह से आपकी आंखों में सफ़ेद मोतिया होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। सफ़ेद मोतिया का जो मेन कारण है वो यूवी एक्सपोजर भी है, साथ ही टेरेजियम, नखूना, बहुत सारी बीमारी आंखों की होती हैं जो यूवी रेस की वजह से होती है। अगर आप फोटोक्रोमेटिक lenses यूज़ करते हैं तो आपकी आंखों में उन सारी बीमारियों से आप अपनी आंखों को बचाव कर सकते हैं। वो सारी बीमारियां जो आपको एक साल के अंदर यूवी रेस की वजह से लगने वाली थी, हो सकता है वो दसों साल तक आपको ना लगे। तो फोटोक्रोमेटिक लेंस आप यूज़ करें। साथ ही अगर आपका कंप्यूटर पर काम है तो उसमें आप BLUECUT कोटिंग ये सब ले सकते हैं। अगर आपको ड्राइविंग का काम है उसमें नाइट ड्राइविंग बहुत सारी कैटेगरी आती है, वो आप ले सकते हैं। नाइट ड्राइविंग में क्या होता है, जो लाइट हमारी सामने से जब हम ड्राइव करते हैं वो आती है, उसको वो ब्लॉक करता है। साथ ही अगर आपका ऐसा कुछ काम नहीं है तो आप हार्ड कोटेड लेंस भी ले सकते हैं जिसमें कोई कोटिंग नहीं होगी, जो आपको यूवी रेस से नहीं बचाएगा। पर यूवी रेस के लिए फोटोक्रोमेटिक आप ले ही लें, क्योंकि हर इंसान को बाहर जाना होता है, हर इंसान को धूप में निकलना होता है, और जब समर आ जाती है तो, तो हर इंसान को यूवी रेस से बहुत ज़्यादा एक्सपोजर होना पड़ता है, तो वो उनके लिए बेस्ट रहेगा। सो, आप अच्छे से अपना लेंस डिसाइड करें, अच्छे से माइंड मेकअप करें, सारी चीज़ें अपने दिमाग में रखें, उसके बाद ही अपना लेंस चूज़ करें। Thank you for watching my video. Please like and subscribe.